नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल The Retail Investor में। यहाँ पे मैं चर्चा करने वाला हूँ दोस्तों इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्प की, जिसे आप आईआरएफसी भी कहते हैं। और लास्ट Trading सेशन में आप देखेंगे तो स्टॉक, जैसा कि आपकी स्क्रीन में दिख रहा होगा, स्टॉक ऑलमोस्ट पाँच प्रतिशत की दोस्तों अपने निवेशकों को तेजी दिखाया है। और ये जो रैली है ये लगातार चलती हुई दिखाई दे रही है। और अब निवेशकों के मन में ये है, क्या अब आईआरएफसी कितना रुपए, सौ रुपए तोड़ता हुआ आपको दिखाई देने वाला है? अगर नहीं, कौन सा वो स्टॉप लॉस है जो आपके दिमाग में होना चाहिए और ये जो रैली है ये कहाँ तक जा सकती है दोस्तों। और एक बहुत ही आपके साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको जब इस साथ क्वार्टर नंबर शो करूंगा, आपको दिखाऊंगा कि इस कंपनी में जो भी सबसे बड़ा सरदर्द है वो क्या है और कैसे आने वाले कुछ सालों में वो चीज़ें थोड़ी शायद आपको अच्छी होती हुई दिखाई देंगी दोस्तों। तो यदि आप आईआरएफसी में निवेशित हैं, निवेश की सोच रहे हैं, थोड़ा स्टॉप लॉस जानते हैं और एनालिस्ट क्या कह रहे हैं इस बारे में जानना चाहते हैं, प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। हर एक चीज़ के ऊपर इत्मीनान से हम लोग चर्चा करेंगे दोस्तों, ठीक है। हड़बड़ाइएगा नहीं, कोई भी पार्ट को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो बहुत कभी क्या होता है दोस्तों, कोई जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो छूट जाती हैं, ठीक है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होती है दोस्तों, बहुत बहुत मोटिवेशन मिलता है। और प्लीज़ गाइस आप जो है ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाइएगा। अब चलते हैं वापस से नंबर्स की तरफ। देखिए पाँच प्रतिशत की आपको इसने तेज़ी दिखाई, ये देखिए, और आखिरी में वहीं तक बना रहा। और तेज़ी अगर आप पूछेंगे ना तो पिछले आप देखें तो छः महीनों में तो स्टॉक ने निचले स्तरों से, और बल्कि जनवरी से अभी तक स्टॉक ने निचले स्तरों से अपने निवेशकों को देखें एक समय में तो ऑलमोस्ट दो सौ बत्तीस परसेंट, जी हाँ two hundred thirty two percent का रिटर्न इसने अपने निवेशकों को दिया। वहाँ से आप देख सकते हैं कि भाई साहब गिरावट हुई है, देखिए वहाँ से लगभग अभी साढ़े नौ परसेंट के आसपास टूट चुका है। लेकिन एक आप कह सकते हैं <clears throat> बेस बनाने की आप कोशिश की जा रही है दोस्तों, ठीक है। और ये कौन सा भी अगर आप देखेंगे जो पहला सपोर्ट आता है इसके लिए क्या है वो सिक्सटी एट के आसपास, और उससे पहले सेवेंटी टू, ठीक है। लेकिन इसके ऊपर और चर्चा करेंगे। तो शॉर्ट टर्म की अगर आप बात करेंगे एकदम, तो बिटवीन सिक्सटी एट टू सेवेंटी टू ये जो चार रुपये है ये निवेशकों के दिमाग में होने चाहिए। और सत्तर रुपये का एक आप कह सकते हैं साइकोलॉजिकल सपोर्ट अब आईआरएफसी के पास होगा। तो अगर आप बहुत ही छोटे टर्म के लिए आए थे तो इन स्टॉप लॉस, इन चीज़ों को अपने दिमाग में ज़रूर दबा करके रखिएगा, क्योंकि देखिए पहला गैप, फिर है ये दूसरा गैप, ठीक है। तो ये दो गैप फिल करने अगर गिरावट होगी तो बड़ी भयंकर आपको लॉस हो सकती है। और मैं हमेशा ये कहता हूँ, अगर आप किसी स्टॉक में निवेश किए हुए हैं, स्टॉक अगर आपको दुगने पैसे दे चुका है, एटलीस्ट आपको पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, चाहे आप लॉन्ग टर्म के लिए हो चाहे आप नियर टर्म के लिए हो, ठीक है। और आप कह सकते हैं उसको फिर भूल जाइए उस स्टॉक को कि आपने उसमें निवेश किया हुआ है। और आईआरएफसी भी उन्हीं स्टॉक्स में से है। और देखिए आईआरएफसी ने ना बहुत मौके दिए थे अपने निवेशकों को। आप देखें पिछले थोड़ा पीछे चलते लंबे समय में, आप यहाँ बस देखें <clears throat> एक ये समय बीस रुपये से थोड़ा सा ऊपर बाईस इक्कीस तेईस रुपये, फिर एक बार ऊपर गया, फिर एक बहुत लंबा समय दिया कि भाई आप खरीद लीजिए, और फिर वहाँ से एक भयंकर रैली। तो अगर आपके पास ये स्टॉक ना दोस्तों इन स्तरों पे है, ये जो लंबी सी आपको लाइन दिख रही है इन स्तरों पे, और ये कब से कब तक है मैं अगर आपको दिखाऊं, आप देखें ये है फरवरी 2021 से लेकर के आप देखें अक्टूबर 2022, ठीक है। अक्टूबर भी नहीं, आप यहाँ और ऊपर करेंगे तो नवंबर, और ये आप कर लीजिए दिसंबर, दिसंबर के आसपास। तो भाई साहब आपको लगभग आप कह सकते हैं दो साल के आसपास मौके मिले। जिन्होंने वहाँ पे खरीदारी की हुई है आराम से स्टॉक को लेकर के रखे रहें। कंपनी आपको एक ठीक ठाक सा डिविडेंड प्लस कंपनी की जो फेस वैल्यू मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा वो दस, तो आने वाले कुछ सालों में स्प्लिट के भी चांसेस होते दिखाई देंगे। तो एक बहुत अच्छी कंपनी बहुत अच्छे लेवल्स पे आपको मिल चुकी है। आप थोड़ा पार्शियल, पार्शियल प्रॉफिट बुक करना चाहें आप कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छे लेवल मिलेंगे, ठीक है। बट अब नेक्स्ट पार्ट क्या, क्या होने वाला है यहाँ से, तो देखिए इससे पहले ना हमको थोड़ी चर्चा करनी पड़ेगी इनके क्वार्टरली नंबर्स जो आए हैं। आप देखिए यहाँ पे कंपनी ने जो क्वार्टरली नंबर पेश किए six thousand seven hundred sixty seven crore rupees की सेल्स हुई है। और आप देखें तो ये रहा 2020 सितंबर three thousand seven seven, three thousand seven hundred fourteen crore से स्टॉक आप सकते हैं लगभग तीन हज़ार करोड़ उसका जो टोटल सेल वैल्यू है वो बढ़ चुकी है, ठीक है। हाँ, एक्सपेंसेस देखेंगे तो वो अभी भी काफ़ी चौंतीस करोड़ है, काफ़ी फ्लैटिश रही हुई है। आईआरएफसी का जो मैंने आपसे कहा था कि जब रिजल्ट बात करेंगे स्पेशल चीज़ देखेंगे, देखिए सबसे बड़ा खर्चा होता है उनका इंटरेस्ट, और आपको पता होना चाहिए जो इंटरेस्ट रेट अभी आप कह सकते हैं जो इतने हाई चल रहे हैं, जिसके कारण जो फाइनेंस कॉस्ट है, जो इंटरेस्ट रेट पे कर रहे हैं, वो एक बहुत बड़ा सिरदर्द बना हुआ है, सिर्फ आईआरएफसी के लिए नहीं तमाम निवेशकों के लिए। और आपको बता दूं आईआरएफसी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो एट, आप कह सकते हैं एट से भी ऊपर, यानी टोटल जो इनके पास पैसा है उसका आठ गुना कर्जा कंपनी ले रही है। पर देखिए वो कोई इशू नहीं है, कंपनी का काम ही लेंडिंग लेना है कि भाई साहब जब तक वो कर्जे उठाएगी नहीं तब तक वो कम बेच कैसे पाएगी। और देखिए इन्होंने जो पेश किया अपना पीबीटी डेढ़ हज़ार करोड़ के आसपास का किया है, जो एक साल पहले के दोस्तों मुकाबले थोड़ा कम है आप कह सकते हैं। कंपनी का जो नेट प्रॉफिट आया है जो 1714 करोड़ था वो घट के 1550 करोड़ हो गया है, ठीक है। लेकिन आप देखें जो एक स्टेडीनेस है नेट प्रॉफिट में वो लगातार बढ़ती दिखाई दे रही है। Ups and downs, ups and downs तो स्टॉक में आते रहेंगे, लेकिन कंपनी लगातार एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रही है। लेकिन जो नेट प्रॉफिट है वो आप देखें आपको कांस्टेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। आपको क्या देखने को मिलेगा? कांस्टेंट। क्यों? ये इंटरेस्ट कॉस्ट देखें, जैसे इंटरेस्ट कॉस्ट बढ़ गई दोस्तों पिछले चार सात क्वार्टर से, तीन चार क्वार्टर से आप देखें इंटरेस्ट कॉस्ट लगातार बढ़ती चली जा रही है सर, ठीक है। तो ये चीज़ों को प्लीज़ अपने ध्यान में रखिएगा। लेकिन आने वाले कुछ समय बाद, जब आप कुछ समय बाद देखेंगे तो पाएंगे कि जो वो इंटरेस्ट कॉस्ट है वो शायद नीचे आए, तो फिर वापस से काफ़ी अच्छे रिटर्न को देखने को मिलेंगे। लेकिन याद रखिएगा अब ना तमाम चीज़ें इस शेयर प्राइस में प्राइसिंग हो चुकी है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, थोड़ा ऊपर लेकर के चलते हैं। आप देखिए यहाँ पे कंपनी का जो मार्केट कैप है एक लाख करोड़ से ऊपर हो गया है। कितना? एक लाख करोड़ से ऊपर हो गया है। 52 वीक लो जो पच्चीस रुपए के आसपास था दोस्तों, अब वहां से बढ़कर के एक समय 92, 93 के आसपास गया था, वहां से तो काफ़ी हद तक आप कह सकते हैं गिरावट हो चुकी है। स्टॉक की जो पी है सोलह दशमलव छः है, जबकि इंडस्ट्री की भी मात्र टेन पॉइंट फोर है, तो वहाँ से थोड़ा महंगा देखने को मिल रहा है। प्रमोटर जो एटी सिक्स पॉइंट फोर है, ये सरकार को बेचनी ही पड़ेगी सेवेंटी फाइव परसेंट तक लाने के लिए। और जो इंटरेस्ट कॉस्ट में कंपनी लगातार जो पे कर रही है उसका रीज़न ये है दोस्तों कि साढ़े आठ इसकी आप कह सकते हैं डेट टू इक्विटी रेशियो है, यानी ये काफ़ी कर्जा है। तो भाई साहब अगर आप इंटरेस्ट पे करोगे और जब इंटरेस्ट के रेट इतने ज़्यादा हाई चल रहे हो, आपको ज़्यादा पे करना ही पड़ेगा, और यही पेमेंट कंपनी कर रही है दोस्तों, ठीक है। ये तमाम चीज़ें हो गई। अब बात करते हैं भाई साहब कि कंपनी आईआरएफसी में आने वाले समय में जो बड़े प्रोफेशनल हैं, जो वो आप कह सकते हैं एनालिस्ट हैं, वो क्या कह रहे हैं इस मैटर में। तो देखिए आप यहाँ पे देखें शाह कि भाई एक गुड अच्छा बिजनेस मॉडल है और काफ़ी लंबे समय के बाद हम कुछ आप कह सकते हैं पोस्ट आईपीओ कुछ होते हुए इसमें देख रहे हैं। वैल्यूएशन अभी भी जस्टिफाइड है दोस्तों और रिस्क रिवॉर्ड अभी भी क्वाइट फेवरेबल है, ठीक है। एक अच्छा गेन आया है 15% के compounder look look like from here, और don't expect any firework which has already happened last year. हाँ, 15% के सीएजीआर से आपका पैसा शायद बढ़ते दिखाई देगा। आप कुछ भी ये मत एक्सपेक्ट करें कि जिस प्रकार से आपको पिछले कुछ समय में एक बड़ी रैली, एक शानदार रैली देखने को मिली है, वो देखने को मिलेगी। आप एक डिसेंट 12 टू 15% के बीच का रिटर्न स्टॉक में आराम से कमा सकते हैं। कंपनी आप कह सकते हैं आपको डिविडेंड भी 2 से 4% के आसपास का आपको डिविडेंड भी देती रहेगी। तो तमाम जो इश्यूज हैं उससे आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट चीज़ क्या है, नेक्स्ट एनालिस्ट क्या कहते हैं। देखिए ओवरऑल जो स्ट्रक्चर है दोस्तों वो काफ़ी हद तक बुलिश है मीडियम टू लॉन्ग टर्म, ठीक है। स्टॉक जिस तरह आगे बढ़ रहा है वह एक फ्लैग काइंड ऑफ फॉर्मेशन बना रहा है। नेक्स्ट ब्रेकआउट 82 के ऊपर होगा। अगर आप चाहते हैं भाई साहब ब्रेकआउट कहाँ देखने को मिलेगा, तो जब तक 82 का लेवल टूट करके ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे नहीं आ जाता तब तक कोई बड़ी ब्रेकआउट देखने को मिली नहीं रहेगी। जो नेक्स्ट टारगेट है स्टॉक के लिए दोस्तों हायर साइड देखेंगे वो 98 टू 105 होगा, और ये मैं 100% मुझे जस्टिफिकेशन लगती है, ठीक है। Continue holding the position on the down side. Stop loss कहाँ लगाना है, सिक्सटी टू रुपीज़। सिक्सटी टू रुपीज़ का एक स्टॉप लॉस लगा के ये कह रहे हैं पलाविया कि भाई आप स्टॉक में बने रह सकते हैं। और देखिए मुझे ऐसा लगता है इसमें कहीं से कोई भी गलत नहीं है, ठीक है। कंपनी अच्छी है, अच्छा रिटर्न दे चुकी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो पॉजिटिव ट्रिगर्स थे वो ऑलरेडी प्राइस इन हो चुके हैं। यहाँ से 12 से 15 का एक डिसेंट परसेंट ध्यान में रखिए रिटर्न को, और स्टॉक को आराम से एक्यूमुलेट करते रहिए। अगर शॉर्ट टर्म के लिए आए हैं मुझे लगता है आपको यहीं निकल जाना चाहिए, ठीक है, वरना अगर लॉन्ग टर्म का व्यू है कोई भी गिरावट बड़ी होती है वहाँ पे एक्यूमुलेशन सोचें, क्योंकि स्टॉक वाकई में अच्छा है और लॉन्ग टर्म का एक काफ़ी शानदार स्टॉक मुझे ऐसा लगता है दोस्तों। और देखिए यहाँ पे मैं जो भी चर्चा करता हूँ वो प्योरली एजुकेशन पर्पज़ के लिए रहती है। आप या आपके फैमिली मेम्बर अगर किसी भी स्टॉक में निवेशित हैं और उसके वीडियो मैं बना रहा हूँ तो प्लीज़ उसे प्योरली एजुकेशनल पर्पज़ के लिए लें। कोई भी पोजीशन बनाए अपने वित्तीय सलाहकारी सलाह ज़रूर लीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद।